हिंदी एक्सरसाइज का Discussion. निम्नलिखित शब्दों के विपरीत लिंग लिखें। तो ऑपोजिट जेंडर्स आपको लिखने थे। तो क्या क्या था? पुरुष, पुरुष का स्त्री हो सकता है, महिला हो सकता है, ठीक है, स्त्री भी हो सकता है, आधा सौ और त्रौ त्रिशूल वाला, उसमें बड़ी की मात्रा स्त्री। अध्यापिका, अध्यापक, माता, पिता, बुआ, आपके फादर की बहन बुआ, फूफा उनके हस्बैंड, लेखक, लेखिका, मात्राओं पे ध्यान दीजिए, लेखिका। निम्नलिखित वाक्यों को त्रुटि मुक्त कर पुनः लिखें। त्रुटि मुक्त मतलब रिमूव the errors. मेरी सहेलियां, नाउ आपने पता है अगर कोई वर्ड बड़ी ई की मात्रा में एंड होता है तो उसको अगर जब प्लूरल बनाते हैं तो क्या होता है, उसमें छोटी ई की मात्रा आती है। तो मेरी सहेलियां मेरा ख्याल रखती हैं। ग्रीष्मकालीन अवकाशों में मैं केरल भ्रमण पर गया था। अवकाश, अवकाशों नहीं लिखेंगे आप, अवकाश लिखेंगे, अनकाउंटेबल नाउन है अवकाश। तुम्हारा उदार चरित्र सबको प्रभावित करता है, सो आधा मौ होता है, तुम्हारा, स्पेलिंग मिस्टेक। मेरी इतिहास, इतिहास में छोटी थी, पुस्तक में आधा सौ, बहुत भारी है। कर्ण सूर्यपुत्र नाम से विख्यात, विख्यात में आधा खौ, राइट। सो कर्ण सूर्यपुत्र नाम से विख्यात है। तो अब अगला, निम्नलिखित अंकों के समक्ष उनके नाम लिखें। एक और एक ग्यारह, एक तीन और छः, देखिए ये तीन है, ये छः है, तो छत्तीस। एक और सात सत्रह, दो और तीन तेईस, पाँच और छः छप्पन, ठीक है, फिफ्टी सिक्स हो गया, ये सेवनटीन हो गया, ये ट्वेंटी थ्री हो गया, ये थर्टी सिक्स हो गया, ये इलेवन हो गया। <clears throat> निम्नलिखित शब्दों के नाम और अर्थ अंग्रेजी में लिखें। खाना बनाने का जो चूल्हा है जिस पर आपकी मम्मी खाना बनाती हैं उसको कहते हैं स्टोव, कुकिंग स्टोव या स्टोव। टिंडा is apple gourd, right, so टिंडा is Apple gourd. सूरजमुखी का फूल सनफ्लावर। वाहन व्हीकल। यातायात ट्रांसपोर्ट, यातायात के साधन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। दूरबीन binoculars, bi means two, ocular means eye, so binoculars. गहने ज्वेलरी, ज्वेलरी नहीं बोलेंगे आप, ज्वेलरी। पुरस्कार award, not reward, right, so he was rewarded with the award, award. Singh lion.
शिक्षा, एजुकेशन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के नाम हिंदी में लिखें या अर्थ या नाम। कॉलीफ्लावर सबको पता है, फूल गोभी। <clears throat> लोटस कमल, और एक कमल ककड़ी की सब्जी होती है उसको कहते हैं लोटस स्टेम। ओशन महासागर, ठीक है, हिंद महासागर मतलब इंडियन ओशन, अंध महासागर मतलब अटलांटिक ओशन, प्रशांत महासागर मतलब पैसिफिक ओशन, ठीक है। पोएम कविता, मिरर आईना, आईना आईना, ग्लास शीशा, बोल कटोरा, सॉसर तश तरी, तशतरी, थाली भी कह सकते हैं लेकिन तश्तरी ठीक है, उर्दू का शब्द है। चर्च गिरजाघर, कारपेंटर बढ़ई। निम्नलिखित व्यवसायों या व्यवसायियों के नाम हिंदी में लिखें। जो जहाज से दूर दराज यात्रा कर व्यापार या देश रक्षा करता है, तो कौन हो गया? सेलर हुआ, नाविक, सेलर। जादू के खेल दिखाने वाला जादूगर, मैजिशियन। अनाज उगाने वाला किसान, फार्मर। सेना का नेतृत्व करने वाला सेनापति, कमांडर। मिट्टी के बर्तन बनाने वाला कुम्हार। लकड़ी का बहुवचन लकड़ियाँ, देखिए छोटी की मात्रा आ गई। रानी रानियाँ, मकड़ी मकड़ियाँ, नाली नालियाँ, लेखिका लेखिकाएं, लेखिकाएं। निम्नलिखित रिश्तों के नाम पहचाने। पिताजी के बड़े भाई क्या हुए आपके? ताऊ। माँ की माँ नानी, मौसा की पत्नी मौसी, बुआ की माँ दादी, आपकी माँ के ससुर दादा। अब ये अनस्क्रैम्बल वाले थे उल्टा पुल्टा। मेहनत, तरबूज, केवट, बरसात, मिमियाना। रिक्त स्थानों को भरें, क्लू दिए गए हैं। सो महिला, औरत, बहुत बड़ा इस विशालकाय, विशालकाय पक्षी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको हिंदी की इस एक्सरसाइज को करने में मज़ा आया होगा और आप हिंदी को भी पढ़ें घर में जितना अंग्रेज़ी को पढ़ रहे हैं, तभी भाषाओं से प्रेम होगा। धन्यवाद।